Hello friend, welcome to my channel. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अमित कुमार सिंह। आज मैं आपको एक बहुत ही अच्छी कंपनी बताऊंगा जिसमें आप लोग को कंपाउंडिंग का फायदा मिलेगा, शेयर डबल पे डबल होता ही रहेगा। और अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो ऐसी कंपनी में पैसा लगाएं जिसमें आपका पैसा डबल पे डबल होता ही रहे। बरसाती मेढक वाला स्टॉक खरीदोगे तो आपका पैसा कभी नहीं बन पाएगा लॉन्ग टर्म में। आप अगर लॉन्ग टर्म के लिए PORTFOLIO बना रहे हैं तो ऐसी कंपनी को जगह दीजिए जिसमें आप लोग को कंपाउंडिंग का फायदा मिले। तो आप लोग इस कंपनी में पैसा लगाइएगा, दिल खोल के पैसा लगाइएगा। मंथली एसआईपी, डेली एसआईपी जो करना चाहते हो वो कर सकते हो। आप अपने बच्चों की शादी करने के लिए, पढ़ाई करने के लिए, वेल्थ क्रिएशन के लिए पैसा लगा के छोड़ सकते हो। आने वाले 20-25 सालों में ये एक बहुत बड़ी कंपनी बन जाएंगी और ये 40 करोड़, 50 करोड़, 100 करोड़, 1000 करोड़, 10,000 करोड़ रातों रात नहीं बनता है भाई, इसमें 25-30 साल लग जाते हैं। तो 40 करोड़ रातों रात नहीं बनेगा, 20 साल लग जाएंगे और इससे ज्यादा ही बनेगा। और ये बुल मार्केट है, बहुत बड़ा बुल मार्केट है, तो आप लोग दबा के पैसा लगाइए। जब मार्केट गिर रहा था तभी से मैं चिल्ला चिल्ला के बोल रहा था कि जनवरी फरवरी में निफ्टी लाइफ टाइम हाई के आसपास ट्रेड करेगा और देख लो 2-3 हफ्ते में मार्केट कहां से कहां आ गया। फरवरी में निफ्टी और bank Nifty life time high को क्रॉस कर देगा। और ऐसा नहीं है भाई कि मैं आज से बोल रहा हूं कि बुल मार्केट है। जब निफ्टी 7800 का था मैं तभी बोल दिया था ये जो बुल मार्केट है वो डेढ़ सालों तक चलेगा, अभी भी चल रहा है। और मैंने कभी नहीं बोला कि बुल मार्केट खत्म हो गया है। कभी भी अगर मार्केट में थोड़ा सा भी करेक्शन होता है, हजार दो हजार पॉइंट का भी करेक्शन होता है, तो आप लोग बोलना स्टार्ट कर देते हो कि बुल मार्केट खत्म हो गया। तो देखो भाई, अगर आपको पैसा बनाना है तो मार्केट के साथ चलिए। जितनी तेजी से मार्केट गिरता है ना, उतना ही तेजी से मार्केट रिकवर भी हो जाता है।
इसका ईयर टू रिजल्ट देख लेता हूं। और आप लोग भी किसी भी कंपनी में पोजीशन बनाने से पहले एक और उसका फाइनेंशियल कंडीशन के बारे में पता कीजिए, कंपनी के धंधे के बारे में पता कीजिए। अगर भाई उस कंपनी का धंधा बढ़िया होगा, बिजनेस मॉडल बढ़िया होगा, उनकी प्रोडक्ट अच्छी होगी, उनकी सर्विसेज अच्छी होगी, तभी जाके वो कंपनी लगातार अच्छे रिजल्ट पेश करेंगी। और इसी टाइप की कंपनी में आप लोग को कंपाउंडिंग का फायदा मिलेगा। और आप लोग ऐसी कंपनी में पैसा लगाइए जिसमें आप लोग को कंपाउंडिंग का फायदा मिले, तभी जाके आपका पैसा बनेगा, वेल्थ क्रिएशन हो पाएगा। तो देखो नेट सेल टर्नओवर मार्च 17 में था वो 5500.21 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 8736.36 हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका नेट सेल टर्नओवर है ईयर टू ईयर वाइज 5500 से 8736 हो चुका है। टोटल इनकम देख लो, टोटल इनकम भी इसका शानदार है ईयर टू ईयर वाइज। मार्च 17 में जो टोटल इनकम था वो 5575.63 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो आठ हजार आठ सौ छप्पन पॉइंट जीरो एट हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका टोटल इनकम है ईयर टू ईयर वाइज पाँच हज़ार पाँच सौ पचहत्तर से आठ हज़ार आठ सौ छप्पन हो चुका है। तो भैया मुझे इसका net sale total income year to year बहुत ही अच्छे दिखाई दे रहे हैं। आप खुद भी अपने स्क्रीन पे देख सकते हो, कहीं से कोई दिक्कत नहीं है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देख लो, ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी इसका शानदार है year to year wise. March 70 में जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट था वो 477.17 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो एक हज़ार नब्बे पॉइंट एटी सेवन हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट है ईयर टू ईयर वाइज 477 से 1090 हो चुका है। एबिटा देख लो भाई, एबिटा भी इसका शानदार है year to year wise. March 70 में जो एबिटा था वो पाँच सौ बावन पॉइंट फिफ्टी एट था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो एक हज़ार दो सौ दस पॉइंट फिफ्टी नाइन हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका एबिटा है ईयर टू ईयर वाइज पाँच सौ बावन से 1210 हो चुका है और किसी भी ईयर में कम भी नहीं रहा है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात होती है, पॉजिटिव बात होती है। तो भैया मुझे इसका operating profit, EBITDA, year to year बहुत ही अच्छे दिखाई दे रहे हैं। ऐसी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस वाली कंपनी में पैसा लगाते हो भाई तो आपका पैसा डबल पे डबल होता ही रहेगा। तो पैसा लगाइएगा, एक बहुत बड़ा मल्टी बैग स्टॉक है। प्रॉफिट एंड लॉस पे देख लो, profit and loss for their base का शानदार है year to year wise. March 70 में जो profit and loss for year था वो 232.31 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 831.33 हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका profit and loss for year है ईयर टू ईयर वाइज 232 से 831 हो चुका है और किसी भी ईयर में कम भी नहीं रहा है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात होती है, पॉजिटिव बात होती है। रिपोर्टेड पैट देख लो, रिपोर्टेड पैट भी इसका शानदार है year to year wise. March 70 में जो पैट था वो 232.31 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 831.33 हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका रिपोर्टेड पैट है ईयर टू ईयर वाइज 232 से 831 हो चुका है और ये भी किसी भी ईयर में कम नहीं रहा है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। एनुअल ईपीएस देख लो भाई, एनुअल ईपीएस भी इसका शानदार है year to year wise. March 70 में जो एनुअल ईपीएस था वो 16.45 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 55.75 हो चुका है।
तो भैया इस कंपनी का नाम है पॉलीकैब इंडिया लिमिटेड। आप सभी लोग बहुत ही अच्छी तरह से जानते हैं कि पॉलीकैब इंडिया करती क्या है, क्या बिजनेस है। तो आप लोग पॉलीकैब में दिल खोल के पैसा लगाइए ना। पॉलीकैब इंडिया का डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क बहुत ही बढ़िया है और ये फंडामेंटल वाइज स्ट्रॉन्ग कंपनी है। आज से 10 साल पहले, 25 साल पहले बिजली नहीं हुआ करता था गाँव में, लेकिन आज के डेट में आपको हर जगह बिजली मिल जाएगा। तो जाहिर सी बात है लोग फैन खरीदेंगे, स्विच खरीदेंगे, वायर खरीदेंगे, बल्ब खरीदेंगे, एमसीबी ये सब खरीदेंगे। तो भैया ये सब कंपनी का बिजनेस बढ़ेगा ना कि घटेगा? पॉलीकैब इंडिया इसी कंपनी में पैसा लगाएंगे तो आपका पैसा सात जन्मों तक बनेगा।
और बन भी रहा है। और उससे भी बड़ी बात है, ये सब कंपनी में आप लोग को कंपाउंडिंग का फायदा मिलेगा। तो आप लोग पॉलीकैब इंडिया में पैसा लगाइए और जो भी पैसा लगाइए वो लॉन्ग टर्म के लगाइए, रातों रात भैया कुछ भी नहीं होता है। और आप लोग लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो उसी कंपनी में पैसा लगाइए जिसमें आप लोग को कंपाउंडिंग का फायदा मिले, ज्यादा दिमाग ना खराब करे। और एसआईपी कीजिए पॉलीकैब जैसी कंपनी में, एस्ट्रल पाइप जैसी कंपनी में, आरती इंडस्ट्री जैसी कंपनी में, एसआरएफ जैसी कंपनी में। मैं इस कंपनी पे लगातार वीडियो बना रहा हूं क्योंकि मुझे लग रहा है कि पॉलीकैब इंडिया का प्राइस आठ दस हजार तुरंत हो जाएगा। और इस कंपनी पे मैं आईपीओ से वीडियो बना रहा हूं, बहुत पहले से वीडियो बना रहा हूं, आप लोग को मैं पुरानी वीडियो भी दिखाना चाहूंगा। तो ये वीडियो मैं 28 सितंबर 2019 को बनाया था, कोविड के पहले बनाया था। किस प्राइस से वीडियो बनाया था आप लोग को मैं वीडियो प्ले करके भी दिखाना चाहूंगा। तो यहाँ पे देख सकते हो छह सौ संतानवे रुपए के प्राइस से बनाया था 28 सितंबर 2019 को। और मैं कई बार वीडियो बनाया हूं भाई, एक बार इस कंपनी वीडियो नहीं बनाया हूं, कई बार वीडियो बनाया हूं। और मैं जिस कंपनी पे सबसे ज्यादा वीडियो बनाता हूं ना, तो समझ लो वो बहुत ही अच्छी कंपनी होगी, तभी जाकर मैं वीडियो बना रहा होगा। यशो इंडस्ट्री अच्छी कंपनी थी तभी मैं वीडियो बना रहा था। दुनिया भर के कंपनी खरीदने से भाई आपका पैसा नहीं बनेगा। BAJAJ FINANCE अच्छी कंपनी है, इसलिए मैं BAJAJ FINANCE का नाम हर वीडियो में लेता हूं। तो आप लोग BAJAJ FINANCE से पैसा लगाइए, नौ हजार का हो जाएगा फरवरी के महीने में, मुझे लगता है कि नौ हजार का हो जाएगा। और अभी इस कंपनी का क्या प्राइस चल रहा है वो मैं दिखाना चाहूंगा। तो अभी इस कंपनी का प्राइस जो चल रहा है वो दो हजार छह सौ नब्बे रुपया और लाइफ टाइम हाई है दो हजार सात सौ इकहत्तर रुपया। और एक ब्रेकआउट शेयर है भाई, कुछ दिन पहले इस कंपनी ब्रेकआउट हुआ है, शेयर का प्राइस कभी भी पांच दस हजार हो सकता है, तो हल्के मत लीजिएगा। ये कंपाउंडिंग मशीन है और सत्ताईस सौ इकहत्तर रुपया रातों रात नहीं हुआ था भाई, कई बार करेक्शन हुआ था। कोविड नाइनटीन में ही अच्छा खासा करेक्शन हुआ था। तो इस कंपनी में कई बार करेक्शन हो चुका है, बीस परसेंट का, पच्चीस परसेंट का, पैंतीस परसेंट का। जब भी पॉलीकैब में करेक्शन होता है, कई लोग मुझसे पूछते हैं कि कितना गिरेगा कितना गिरेगा। कुछ दिन पहले इस कंपनी में करेक्शन हुआ था, उस समय भी कई लोग कमेंट करके पूछ रहे थे कि क्या करना चाहिए, स्टॉक कितना तक आएगा, मुझे पांच परसेंट का लॉस हो रहा है, दस परसेंट का लॉस हो रहा है। तो देखो भाई, कितनी भी अच्छी कंपनी होंगी तो उसमें करेक्शन होगा ही होगा, तो करेक्शन से घबराइए मत। अभी मार्केट दो तीन हफ्ते में बहुत तेजी से ऊपर आया है, तो क्या मार्केट गिरेगा नहीं? थोड़ा सा भी नहीं गिरेगा, चलता ही रहेगा, हाई पे हाई लगाता ही रहेगा, ऐसा भाई कभी नहीं होता है।
कुछ दिन पहले भाई मैं पेड सर्विस स्टार्ट किया हूँ, जिनको भी PORTFOLIO क्रिएट करवाना है वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे Contact Number दे रखा हूँ। टेलीग्राम ज्वाइन करना चाहते हैं तो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा भाई आपको अच्छा से अच्छा PORTFOLIO बना के देने का। कांटेक्ट कीजिए मुझसे, पेड सर्विस चाहिए तो।
पॉलीकैब इंडिया में अगर आप लोग पांच लाख रुपए लगाते हो तो पंद्रह बीस सालों में आपका चालीस पचास करोड़ बन सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो प्रिंसिपल अमाउंट जो मैं रखा हूँ वो पांच लाख रुपए रखा हूँ और ये एक अच्छी कंपनी है भाई, तो आप लोग पांच लाख रुपए लगा सकते हो। रेट ऑफ इंटरेस्ट जो मैं रखा हूँ वो फोर्टी परसेंट रखा हूँ और पॉलीकैब इंडिया फोर्टी परसेंट से आपको ज्यादा रिटर्न बना के देगा। टाइम पीरियड ट्वेंटी ईयर्स और बीस साल बहुत लंबा समय होता है भाई। आपके बाल अगर काले हैं तो बीस साल बाद आपके बाल उजले हो जाएंगे, व्हाइट हो जाएगा। तो आप यहाँ पे रिटर्न देख लो इकतालीस करोड़। तो अगर आप लोग चालीस पचास करोड़ बनाना चाहते हो, सौ करोड़ बनाना चाहते हो, पांच सौ करोड़ बनाना चाहते हो तो भैया लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कीजिए। पॉलीकैब 40% से ज्यादा ही रिटर्न बना के देगा और आप जितना समय दीजिएगा आपका पैसा उतना ही बनेगा। और आप 10 सालों के इन्वेस्टमेंट कीजिएगा तो आपको जो रिटर्न मिलेगा वो एक करोड़ चौवालीस लाख रुपए मिलेगा। तो आपको डिसाइड करना है भाई कि आपको एक करोड़ चौवालीस लाख रुपया बनाना है कि पचास सौ करोड़ बनाना है, पांच सौ करोड़ बनाना है, वो आपको डिसाइड करना है, क्योंकि आप जितना समय देंगे आपका पैसा उतना ही बनेगा। 10 सालों में एक करोड़ चौवालीस लाख रुपया बन रहा है और 20 सालों में इकतालीस करोड़ रुपया बन रहा है। इसलिए मैं बोलता हूं कि आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कीजिए अगर आप बड़ा पैसा बनाना चाहते हैं तो। आप किसी प्रॉपर्टी को अभी खरीदते हो और 2-3 साल बाद बेच दोगे तो आपको ज्यादा रिटर्न नहीं मिलेगा, लेकिन उसी प्रॉपर्टी को अगर आप लोग 20-25 साल बाद बेचेंगे तो आपको कई गुना रिटर्न मिल जाएगा। तो भैया उसी तरह शेयर मार्केट भी है।
अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो लिंक आप लोग को वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ZERODHA और UPSTOX का। UPSTOX में Demat Account ओपन करना बिल्कुल ही फ्री है, कोई भी चार्जेस आपको नहीं लगेंगे। जो भी लोग मेरे लिंक से Demat Account ओपन कराएंगे उनको इंटरडे टिप्स फ्री में दिया जाएगा। अगर फिर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। पहले से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल बटन बेल बटन प्रेस नहीं करोगे तो मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिल नहीं पाएगा। आप लोग क्वालिटी कंपनी पैसा लगाएं तभी जाके आपका पैसा बनेगा लॉन्ग टर्म में। धन्यवाद।